नेता जी सुभाष मेडिकल कॉलेज एन हॉस्पितल मल्नी स्पेशलिटी 380 बेड़ेद हॉस्पितल अनभवी डॉक्टर्स and train paramedical staff 24 hours emergency services नेता जी सुभाष मेडिकल कॉलेज एन हॉस्पितल अंहारा बिहटा पत्व परचिक्चन की आपने ड्राइबर परसिक्षन केंद्र बनाया भारत सरकार के मंत्री उपमुख मंत्री सुसील मोदी रोडी जी खुद सभी लोग उद्गाटन किये तो एकलोता परसिक्षन केंद्र बंद क्यों हो गया पैसा कहां गया एक दूसरी चीज रोडी जी से मेरा अगरा है कि आप गाली दे हमको राजनिती के हैं कि मैं ओडियो नहीं सुनाओंगा एक ओडियो में न तो उनके लोग कह रहा कि अब अंती में हैं उनका गाली गलोष तक है वो जवरत होगी तो मैं आपको सुना दोगी कि उनके राइट हैंड और लेफ्ट हैंड जो हैं वो गाली गलोष कर रहे हैं कहीं फॉन पर जितने अब रहम सब्दों का यदि मुझे गाली देने से और पप्पू यादब को मरवा देने से यदि एम्बूलेंस फ्री हो जाए बिहार में और दबाई और नर्सिंग हों त कि तीसरी चीज़ उन्होंने पत्र में लिखा कि हमारे और एंबूलेंस चल रहे हैं यह एंबूलेंस ड्राइबर कर नहीं तो पहले तो आप यह बताएं कि यह सरकार का पैसा है जनता का पैसा है डियम इसके और अथरेटी स्लिप होते हैं वो सिंगनेचर करते हैं आप इसक को किसी पंचायत में नीजी लोगों के घर पे नहीं दे सकते हैं किसी मुख्या के हाथ में नहीं दे सकते हैं आप या तो सदर अस्पटाल में होगा या तो ब्लॉग के अस्पटाल में या तो पंचायत में कोई सरकारी अस्पटाल है तो वहां के द्वारा यह संचालीत है मैं बार-बार कहता हूं कि इच्छा सक्ति की कमी है नेताओं के भीतर नियत सही नहीं है कोई प्रिंस्पूल नहीं है इन नेताओं के भीतर की कब हम को क्या करना चाहिए जब मरने लगेंगे तो डॉक्टर की बाली एसार 18 के बाद आज तक बाली नहीं हुई यह कहते है कि परसिक्षित ड्राइवर जब लाइसंस किसी ड्राइवर को मिलता है तो वो परसिक्षित हो जाता है किस ड्राइवर को हैवी लाइसंस की जोरत है और किसको नहीं जोरत है चौथी चीत यह अपने ऑफिस में और अपनी बड़ी बड़ी तस्वीर लगा करके जैपरवास पता जहां सरकार का पैसा लगा उसको इनों ने करजाले बना लिया कभी डॉक्टर और कभी एक भी वहां करमचारी नहीं रहें इनके वरकर वहां ऐसो आराम की जिनकी जीते हैं और वहां पर यह लगबग 38-49 एंबुलेंस लगा के रखे हुए और और एंबुलेंस हो है इनके नीजी मुक्यों के घर पे यह एंबुलेंस इसलिए लोटा लिया कि अगले लोग सबा में जो मुक्या इनको भूट नहीं दिये उनके यहां से एंबुलेंस लोटा लिया चुनो के ठीक डेर चे दो मेहना के बाद अगले कौराना वाइरस में भी तेरह मेना पहले यह एंबुलेंस महीं लगी हुई थी मैं इन्हें चुनोती देता हूं कि अधि सच में वह बता दे भाई आपको तो कोई लाज होगा नहीं मंत्री मंदल से आपको हटा दिया बरस्थाचार के आरोप में तब भी आप ठत्रही करते हैं आप जहां के चेर्म São guitarоло के क्राफ के बने वहां भी घोटाला तभी आप ठत्रही करते हैं प्रेयाबर्यामें एंजियो आपका जाच होना चाहिए तब हम ध्यों शाट रही करते हैं आप sa Annaा गए मने वाला को जितने बाला जिनका अपना कुछ हो ही नहीं अब वो हमें राजनिती तो मोदी जी भी करते हैं बनारस में आके राजनिती तो गुज्राज जी भी आके चुनों लड़े हिंदुस्तान का सरजी से लेके मधूली मैं मुक्ति मुहम्मद साइद एम जे हक्मार चन सेकर जी अटल जी जोर सहब सरद यादव सब बिहार को और देश में सब जगा जाते हैं देश में कोई हमारी डिमोक्रेसी सब को इजाज़ा देती है सब जगा जाते हैं और हम एक पार्टी के हैं मधेपुरा घर नहीं है बिहार घर है मेरा और हम बिहारी हैं जितने रूडी जी आप लोग सम्मिल के लूटे होंगे ना उतना हम एक मेने में बाढ़ते हैं एम्बूलेंस की बात करते हैं छप्रा में जितनी घटना घटी पप्पू यादम ने पचास हजार से लाक लाक रुप्या पहुचा है और वो सारे प्रूम्ट के साथ आप एक भी मड़र और घटना में आज तक नहीं गए लिस्ट फिरास्थ है हमारी कोई नीजी दुस्मन ही नहीं है लेकिन मेरा सवाल है कि जो एम्बूलेंस का पैसा आपने चलवा के लिया वो कहां रखा एफायर होना है तो आप नीजी पैसे कोस्प में नहीं रख सकते थे सरकार का पैसे का गवन हुआ है तो जब सरकार के पैसे का गवन हुआ तो ये फ़ः होगा न इंक्वारी होगी न और जब आप को डृबर नहीं हो सकता मुदी है तो मुम्किन है तो फिर आप रिजाइन कर दीजे आप जैसे लोगों को छपरा के लोगों ने किरपा कर दिया आशिर्वाद दे दिया कि आप 33 बार संसद हो गए और वो भी इसलिए संसद हुए कि लालू यादब जी के कारण यह दो धारा के बीच आप संसद हुए मैं तो आप किसी कारण से नहीं होते राज़त के कारण आप ग्यान सिखाने लगे एक दिन पहले आपने चिठ्ठी लिग दी च्वा तारी को हम गये साथ को च्वा का चिठ्ठी यह दियम पर भी इंक्वारी होना चाहिए कि चिठ्ठी कब गई एक साल सबा साल से लगी वी एंबुलेंट तब चिठ्ठी नहीं ट्विट ट्विट खेलने वाला यह ललबब वालो यह बिना आशनो पॉडर वाले नेता इसको और मुस्क में भर्दिद रहने वाला आंक में चॉली खेलने वाले रूडिदी पूरे दुनिया को पता है आपके बारे में क्या क्या रंग रंगे लिया मनाते हैं आप लोग और कहां कहां मनाते हैं अब कितना आरोप लगा वह भाजपा को पता है कि सूब बाज़त बाज़त चलियों बाज़े चीसे के घर में राकर के पत्तर फेकते हैं कि एफ आयर लॉज होना चाहिए कि सरकारी पैसे का दुरुप्योग हुआ सरकारी पैसे का एंबुलेंस नीजी घर में क्यों सरकारी पैसे का एंबुलेंस का पैसा कहां गया और जिस सरकार को बीजेपी की सरकार है जिस सरकार को ड्रैवर देने की और एम्बूलेस के बेगर पूरा बिहार में लोग मर रहे है पुर्णिया से सिल्ली गोरी 24,000, पटना 30,000, दर्बंगा से पटना 16,000, 20,000, पूरा बिहार मर रहा हूँ यह क्या है? क्यों खोले आप ये? क्यों? क्यों खोले? प्रैनिंग कॉलेज खोलने की जौरत क्या थी? और सरकार क्यों सोई हुई थी? इस से पता चलता है कि सरकार विहार को मारने में, विहार की जंता को मारने में कोई कसर बांगी नहीं रखा पटना में एक किलो मीटर का एम एंबुलेंस चलाता है माप्या बोली बारूद होती है क्यों 18 रुप्या कि सरकार से मैं मांग करता हूँ कौराना पेसेंट को एंबुलेंस फ्री किया जाए कि कम्प्लेट फ्री किया जाए लोग जिद्गी और मौत की जिंद्गी जीते हैं जिंद्गी तबाह हो चुकी पैसे नहीं है गर में लेकिन एंबुलेंस वाले चब तक पैसा नहीं लेते तब तक लाते नहीं हो रास्ते में मार देते मैं कल भी कहा किसी भी किम्मत पर फ्रावेट नर्सी गोहम को आंध्रा के तर्द पर अफ्री करिए फिर एमडी सी बार एमडी सी बार एक महने से उपर हो गया और अभी तक लाखों चान चली गई और इनका अलावदीन का चिराग हो गया रंडी सी बार हमारे नेता प्रेम्चन सिंग्जी का छेत्र वो घर है इनसे पूछिए कितने दिनों से वहां मिलोस लगए और आज अभी हम आगरा करेंगे हमारे नेता प्रेम्चन सिंग्जी त्यार है चालिस ड्राइबर को लेकर के लासेंस के साथ कहां पर ड्राइबर भेजा जाए प्रेंचन सिंग्जी का नंबर हम ओपन करने जा रहे हैं 9334123702 9334123702 जहां भी सरकार का अबुलेंस ड्राइबर के वेगर ख़रा है आप प्रेंचन सिंग्जी को टेलिफोन करें ड्राइबर महुई आई करें हमारे ड्राइबर सारे तैयार है किस वक्त रूटी जी को ड्राइबर चाहिए प्रेंचन सिंग्जी को फोन कर लें उनीं के परिवार उनीं के घर के हमारा कोई मतलब नहीं था रूटी जी को आध करने का मैं दिल से कह रहा हूं हमें जानकारी मिली वहाँ, एंबूलेंस लगा था, मैं चला गिया। जबकि मैंने पहले ट्विट किया और कल प्रेश उन्फरेंस में बोला, वहाँ से एंबूलेंस को पीछे लगा दिया गया। झानकारी मिलीी, कि वहाँ एंबुलेंस है चीलिए हम घए हम रूडी जी हमारे लिए टार्जट नहीं हो सकते और जो व्यक्ति हर पेसंट को उठाता हो चूता हो जिसकी जिन्दगी मौत के साथ जूशती और राज़निती क्या करेगा जो हलपल समसान जाने की तियारी करें और अब तो उनके लोग धंकी दे रहे हैं कि उल्टा गिंती सुरू हो गया पपुया दब जब वो जोरत होगी तो वो ओडियो मैं दूंगा आप लोग आज मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि इंक्वारी पैसे का गमन शिमिल सार्जन पर केस और संबित पात्राजी बताइए पपुया दब के पास दो वेंटिलेटर था मेरे अपने पैसे के वपोती तो आपके पेट में दराद हो रहा था जल्दी अस्पताल भेज़ दिजिए जबकि छेचेशे साथ साथ वेंट हुआ हूँ जहां से इमर्जन्सी होती है पपुया दब भेजते हैं और जेलियर है मेरा फादर हो या कोई मोदी जी हो या नितीजी जब सिस्टम के द्वारा इंसानियत और हम आदमी को मारा जाएगा तो पपुया दब मरने की त्यारी करेगा हमें मरने से कोई डर नहीं इसका जबाब दे दें नितीजी से आगरा करेंगे इसकी पूरी इंक्वारी हो MP लेट्स का गारी घर में कैसे प्राइबेट जगों पर कैसे और ये सारे ड्राइवर तयार लैसेंस ड्राइवर है अब इलम इसकी सरकारी नोक्री लगे शरकार जहां कहेगी सरकारी नोक्री के लिए हमारे ड्राइवर जाने को तयार और कुछ पूछना हो तो पूछना ये ये इस्तिफादे दिये दर्भंगा पीमसी एज़ के अधिक्षट उन्हों ने एक लेटर जारी किया उन्होंने का कि हम एक दिन पहले जो है वो उन्होंने सब कुछ लिख दिया है कि मेरे पास कुछ नहीं है ना कुछ है इसलिए मैं नोक्री में नहीं राज़ रखता यह बात बेतिया के भी कहे तो अब जब अक्सिजन नहीं है कला हम गये थे स्वास्ट मंत्री जी के कुरंटाइन शीमान सर्वा कोई नहीं था वह एक भी आईचियो रूम नहीं एक भी वेंटिलेटर नहीं ऑक्सिजन में पाप नहीं अन्ना तो आश्चर जोगा कोई दबाई रिम डिसीवर चालिस्टो आईचियो कुछ नहीं वेंटिलेटर नहीं ऑक्सिजन में कोई पाप नहीं और स्वास्ट मंत्री का जीला कि बारेबा मैं स्वास्ट मंत्री मेरे भाई है मैं इस्तिफार नहीं माँगूंगा लेकिन उनसे आग्रा करेंगे पूरा देश एक लाग से उपर ट्वीट पर उन उनको इस्तिफा मांगा जा रहा है तो भाई को टाय करना है कि जनता आप से क्या चाहती है और आपको क्या करना लेकिन मैं रूडी जी से आग्रख करूंगा कि हम भाई है धंकी ना दीजिए हम छप्रा भी लड़ सकते हैं हम सिबान भी लड़ सकते हैं तमकी ना दीजिए हम गोपाल गण भी लड़ सकते हैं पटना भी लड़ सकते हैं और राजनिती हर आदमी को जिम्मेदारी है पूरे देश की करने की और राजनिती चमकाने की आदत हमारी नहीं है विदांस लोग सबा मारे तब भी बार तब भी कुराना और विदांस सबा में हमारी पार्टी परफॉर्मेंस नहीं की सभार गई तब भी पपू यादब विपक्च और सतापक्च तो आप जिम्मेदारी निभाली जिए पपू पू यादब आपको जगाता रहेगा सरकार की नींद खोलती रहेगी आप लोग धित्रास के तरफ अंदभक्ती मत करिए और हमें दुनिया में ना उपर से नीचे कभी धर नहीं लगता हर मिनट टू मिनट मरने की तैयरी पपू यादब करता है कि बिहार में कई जिलों की अकवार टीवी चैनल सासा राम से ले करके एक एक जगा दिखा रहा है बिलकुल कोई ट्रेंड ही नहीं कुछ ही नहीं वेंटी लेटर पड़ा हुआ है सभी जगह हलात अच्छे नहीं है मेंट लगाने का किसी के पास बहुत कम लोग जब यहां पर M.D. डॉक्तर भी 20-25 से ज़ादे नहीं है पूरे बिहार में M.D. डॉक्तर येट 20 से ज़ादे नहीं है और की बात छोड़ दीजिए और इसी कौसल विकास के अंदर उभी ट्रेनिंग देना था और सब पैसा घोटाला कर लिए इसलिए मोदी जी को हटाना पड़ा तो पहले बीजेपी को समझाईए और तब हमको समझाईए दन्लवाद बीजेपी के करदों में गौरब यूबा बादपा यूबा मॉर्चा ने कहा कि गलती है सजा मिलनी चाहिए गौह उसके उनके गौह से फौन आ रहा है कि हम ड्रैबर देने को त्यार है और मैंने एस्पेसली अपने दास्तिये महासरचीब को कह दिया हो जहां एंबुलेंस पर ड्रैबर नहों हो आप ड्रैबर देंगे वो खर्च प्रेम्चन सिंग्जी उठाए कुल कितने ड्रैबरों के व्यवस्ता अभी हो गए गिल लिजिए गिलिए गिना ये एक दो तीन चार पांच छो साथ आठ नो दस एगारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोजा सतरा ठारा उनाइस बीस अकाईस अभी अकाईस है यहां इस देखिए लाइस चौबीस लैसन से लिए लैसन निकालो डेखिए लूब लैसन से लिगणो चालीस डैवर हैं इनके पास तयार है यह भी सबका नाम लिख करके हम लोग गौर्वर्मेंट को भेल दे जा रहे हैं प्रेम संसीख जी अभी देन समर्पित करें